Good morning all of you welcome you all student in our Ascent online class आज की हमारी क्लास है क्लास सेकंड के लिए और आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी। तो बच्चों, आप अपनी हिंदी की बुक निकालो। जैसा कि बच्चों, हमने पिछली क्लास में पाठ है जो तीसरा पढ़ा था, नीलू को सीख। नीलू को सीख हमने आधा पाठ पढ़ लिया था और आधा आज अपन पूरा इसको पढ़ेंगे, ठीक है? तो इसमें क्या होता है, नीलू घर से निकलता है और रास्ते में उसको एक मेंढक मिलता है, उसका नाम होता है फुदकू। तो वो गड्ढे में पड़ा हुआ रहता है और फिर फुदकू जो नीलू होता है उसको मेंढक को बाहर निकाल देता है, क्योंकि वो गड्ढे में परेशान होता रहता है तो इसलिए उसको बाहर निकालता है। जैसे उसको बाहर निकालता है तो फुदकू मेंढक ज़ोर से उछलता है और टर टर करता हुआ चला जाता है कि मुझे तो अभी विश्व चैंपियन बनना है। एक दिन क्या हुआ कि फुदकू वापस आया और उसको बोला कि चलो अपन साथ में दौड़ प्रतियोगिता लगाते हैं। तो है ना, नीलू और फुदकू दो अच्छे दोस्त बन गए थे और वो हमेशा दौड़ लगाते थे। पहले नीलू ने उसको हराया, बाद में फुदकू ने उसको हराया। इस तरीके से जिस दिन फुदकू ने नीलू को हराया, उसी दिन उसने सोच लिया था कि अब मेरा है जो प्रयास पूरा हो चुका है, अब मैं पंपा सरोवर की ओर चला जाऊंगा। इस तरीके से वह पंपा सरोवर की ओर चला गया। अब इसके आगे की कहानी। लगभग छः महीने बाद फुदकू लौटा तो उसके सिर पर सोने का मुकुट था। देखो, छः महीने बाद फुदकू लौटा तो देखो इसके सिर पे सोने का सच में मुकुट पहना हुआ है। तो उस पर लिखा था, विश्व विजेता मेंढक फुदकू। अरे, ये तो विश्व विजेता बन गया। तो नीलू दौड़कर फुदकू मेंढक के पास गया और बोला, अरे वाह, तुम तो वाकई में उस्ताद निकले। कोरी प्रशंसा से कुछ नहीं होगा, नीलू फुदकू मेंढक ने बिगड़ कर कहा। क्या तुम कम तेज दौड़ते हो? कोशिश करो तो क्या तुम अच्छे धावक नहीं बन सकते? बड़े होकर भारत के लिए ओलंपिक में सोने का पदक जीतना, मगर उसके लिए तैयारी अभी से करनी पड़ेगी। नीलू ने जब इसकी तारीफें की कि अरे वाह, तू तो गजब है ना, विश्व विजेता बन गया, तो ये बोला कि ना, कोरी प्रशंसा से कुछ भी नहीं होगा, उसके लिए अपन को पूरी पूरी मेहनत करनी पड़ेगी और आज से ही मेहनत शुरू करनी पड़ेगी, तब जाके हमको आगे भविष्य में उसका परिणाम अच्छा मिलता है। नीलू ने अपने मन में पक्का ही निश्चय कर लिया था कि बड़ा होकर वह ओलंपिक में जरूर हिस्सा लेगा और सारे संसार को फुदकू मेंढक की कहानी भी सुनाएगा। इस तरीके से नीलू फुदकू मेंढक ने नीलू को शिक्षा दी कि जीवन में हमको हमेशा ही कर्मठता से आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि जब हम कर्म करेंगे तो ही हम उसकी फल की इच्छा होगी। बाकी अगर हम कोरी प्रशंसा करेंगे, कोरी बातें बनाएंगे तो बातों से कुछ भी नहीं मिलने वाला है। इसलिए जब हम मेहनत करेंगे, कोई चीज़ करने का प्रयास करेंगे, तब जाके हम वो चीज़ आसानी से कर सकते हैं। तो ये है नीलू को सीख किसकी? फुदकू मेंढक की, क्योंकि फुदकू मेंढक भी दिन भर उछलता रहता था, उसको विश्वजीत विजेता बनना था।
विश्व चैंपियन बना था, लेकिन उसने हार नहीं मानी थी और आखिरकार वह ओलंपिक विश्व विजेता बन ही गया था और सोने का मुकुट उसके सिर पर था। तो उसने अपनी इस कहानी से नीलू को यह सीख दी कि हमको जीवन में हमेशा कर्मठता से आगे बढ़ना चाहिए। ठीक है, ये पाठ हो गया आपके पूरा। शब्दार्थ आपने कर लिए, ये आपने कर लिया, ये भी कर लिया। आज अपन करेंगे question number five. Question number five में क्या है देखो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। फुदकू ने तेज दौड़ने का अभ्यास कैसे किया? नीलू के साथ दौड़ लगाकर फुदकू ने तेज दौड़ने का अभ्यास किया। फुदकू मेंढक क्या करना चाहता था? फुदकू मेंढक विश्व विजेता बनना चाहता था। फुदकू मेंढक की कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? फुदकू मेंढक की कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें जीवन में कर्मठता से हमेशा आगे बढ़ना चाहिए। फुदकू पंपा सरोवर क्यों जाना चाहता था? विश्व विजेता बनने के लिए फुदकू मेंढक है जो पंपा सरोवर जाना चाहता था। गड्ढे से बाहर आते ही फुदकू मेंढक ने क्या किया? गड्ढे से बाहर आते ही फुदकू मेंढक ने फुदकने लगा। अब भाषा और व्याकरण। सरावर, इसको शुद्ध करके लिखना है। सरावर का सरोवर, मेंढक का मेंढक, सगर का सागर, दौड़ा का दौड़ा, उस्ताद का उस्ताद, विश्व विजेता का विश्व विजेता। इसको शुद्ध वाक्यों को, अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध करके लिखना है। फिर दूसरा है, नीचे दिए गए शब्दों से वाक्य बनाओ। दौड़, तुम बहुत तेज दौड़ते हो। उछल, फुदकू मेंढक उछल कर छलांग लगाता है। निश्चय, नीलू ने अपने मन में पक्का निश्चय कर लिया। विश्व विजेता, फुदकू मेंढक विश्व विजेता बनना चाहता था। तो ये पाठ आज आपके हो गया है पूरा और इसके सारे हो गए हैं क्वेश्चन आंसर। आपको आज होमवर्क में पांचवा और भाषा और व्याकरण का पहला और दूसरा, ठीक है। Thank you.